हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल the love art पर। और आज हम बनाने जा रहे हैं ऑटोडेस्क sketchbook pro में टू पॉइंट पर्सपेक्टिव। तो जिन्होंने पहले वाली वीडियो नहीं देखी वन पॉइंट पर्सपेक्टिव वाली, वो जाके देख सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है उसका। तो आज हम टू पॉइंट पर्सपेक्टिव ही बनाएंगे और मैंने कैनवास सही कर लिया। यहाँ से आपको पर्सपेक्टिव में से सेकंड वाला जो है वो चूज़ करना है, ये वाला। पहले वाला हमने बना लिया था, तो आज हम सिर्फ इसी पे काम करेंगे।
तो अभी हमने शीट के ऊपर टू पॉइंट पर्सपेक्टिव जो है वो अप्लाई कर दिया है और आप यहाँ से कलर सिलेक्ट कर सकते हो अपने पेन का, या फिर चाहो तो ऊपर से भी सिलेक्ट कर सकते हो इसको। तो पैनल नीचे रख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो। मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारा हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस है, तो उनमें हम हॉरिजॉन्टल जो बिल्कुल ही सीधी लाइन है वो हम सिर्फ इस लाइन के ऊपर ही ड्रॉ कर सकते हैं, और जो हमारी वर्टिकल लाइन है वो हम कहीं पे भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो पहले हम सेंटर में एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक वर्टिकल लाइन बना ली, पर जो हमारी डायगोनल लाइंस होंगी वो सभी इन दोनों पॉइंट्स पे ही जाके मिलेंगी, आप उनको कहीं और नहीं बना सकते। तो ये मतलब बहुत ही अच्छी चीज़ है जो आपको बाद में पता चलेगी कि ये लाइंस ऐसे क्यों मिलती हैं। तो हमारा जो दूसरा वन पॉइंट पर्सपेक्टिव था उसमें क्या होता था कि सभी लाइन एक ही सेंटर पॉइंट पे जाके मिलती थी, पर यहाँ पे हमारे पास दो पॉइंट है, तभी इसको टू पॉइंट पर्सपेक्टिव कहा जाता है। तो ये जो डायगोनल लाइंस हैं, यही लाइंस हमें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती हैं एक थ्री डी ऑब्जेक्ट को क्रिएट करने में। और आज हम इन्हीं लाइंस की सहायता से तीन बॉक्स बना के देखेंगे और अलग अलग एंगल से बना के देखेंगे कि वो कैसे दिखते हैं। तो इसको मैं इरेज कर लेता हूँ और आपको एक अच्छे से एक बेस बना के दिखाता हूँ कि आप कैसे बॉक्स को इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, बॉल पॉइंट पेन लेके सबसे पहले तो हमें सेंटर एक जो है वो बनाना है। तो यहाँ पे एक जो वर्टिकल लाइन है वो मैंने ड्रॉ कर दी, और डायगोनल लाइंस जो हैं वो जो लेफ़्ट की तरफ आएंगी वो सभी इस पॉइंट पे मिलेंगी और राइट वाली इस पॉइंट पे मिलेंगी। हमें आज तीन बॉक्स बनाने हैं, वो भी अलग अलग एंगल से। तो तीनों के लिए हमें जो डायगोनल लाइंस होंगी वो दो दो डायगोनल लाइंस होंगी, जैसे लेफ़्ट की तरफ दो और राइट की तरफ दो। तो ऊपर वाला जो हमारा बॉक्स है उसका जो बेस है वो बन चुका है, और सेंटर वाले का भी एक बेस बना लेते हैं। तो उसके लिए भी हमने दो दो लाइंस ड्रॉ कर ली है, और एक बॉटम पे जो हम बनाएंगे तो उसके लिए भी दो लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं। तो इसके बाद आपको क्या करना है कि दो वर्टिकल लाइंस सेंटर लाइंस के साथ ही ड्रॉ करनी है, वो हमारे बॉक्स का साइज़ है। अभी हमें क्या करना है कि बॉक्स के जो ये दोनों कॉर्नर हैं, जो राइट वाला होगा वो लेफ़्ट की तरफ और लेफ़्ट वाला राइट की तरफ हम मिला देंगे इसको, तो ऐसे ही।
ऐसे ही हमें सभी बॉक्स का करना है, नीचे वाले बॉक्सेस का भी। इसको पकड़ के लेफ़्ट की तरफ उसको मिला देंगे और ये वाला राइट की तरफ मिला देंगे। लेकिन जो बॉटम है उसके नीचे वाले को नहीं, उसके ऊपर वाले को बनाना है, क्योंकि हमें ऊपर वाला पोर्शन ही उसका दिखेगा। तो ये हमने ऐसे करके ड्रॉ कर दिया। तो ये हमारे पास एक बेस तैयार हो चुका है बॉक्सेस का। तो अभी हम इसके ऊपर एक फाइनल लाइंस जो हैं वो क्रिएट करके देखेंगे कि वो कैसे दिखती है। तो हमारे पास ये तीनों हैं और इधर से बॉल पॉइंट पेन लेके यहाँ प्लस के साइन से हम न्यू लेयर ले सकते हैं। इससे क्या फ़ायदा होता है हमें कि जो पुराने वाली लेयर है लेयर वन, उसको हम ऑफ करके भी देख सकते हैं कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो कैसे दिखेगा। और ये फाइनल जो है हम इसके ऊपर ड्रॉ कर रहे हैं। तो मैं ऐसे करके जो हमें बॉक्स दिख रहा है हमें सिर्फ उसी के ऊपर ड्रॉ करना है। तो ये आप देख सकते हो कि कौन कौन सी लाइंस के ऊपर मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, और आप ऐसे ही अपने कंप्यूटर में या अपने मोबाइल पे बना के देख सकते हो इसको। तो हमें सिर्फ इन्हीं लाइंस के ऊपर जो है वो फाइनल ड्रॉ करना है।
तो आप देख सकते हो कितना इजीली हमारे पास एक बॉक्स बन के तैयार हो चुका है, वो भी थ्री डी में। तो ये पहले वाली मैंने लेयर को ऑफ कर दिया आपको दिखाने के लिए कि कितना अच्छा दिखता है ये। पेंट बकेट लेके यहाँ से मैं आपको कलर फिल करके दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने एक ही कलर की अलग अलग शेड्स को लिया है और आप देख सकते हो कि कितना अच्छा दिख रहा है और कितना कम टाइम में बन चुका है। तो दोबारा से बॉल पॉइंट पेन लेते हैं। तो ये हम बना के देखते हैं, पहले बकेट को हटा दें। तो अगर हम टू पॉइंट के बिना बनाना चाहें तो वो कितना रफली ड्रॉ होता है यहाँ पे, और टू पॉइंट की सहायता से हमें कितनी इजी हो जाती है लाइंस को बनाना और हमारी लाइंस कितनी स्मूथ बनती हैं। तो जैसे कि हमने ऊपर वाला बॉक्स बनाया वैसे ही हम नीचे वाले बॉक्स को भी वैसे ही ट्रेस कर रहे हैं। तो ये हमारा आधा बॉक्स बन चुका है और हम जो वर्टिकल लाइंस हैं उनको भी इसके ऊपर ही ट्रेस कर लेंगे यहाँ से। तो आप देखिए कितने कम सेकंड्स में हमारा बॉक्स बन के तैयार हो चुका है और इसका जो व्यू है वो भी थ्री डी व्यू में हमें दिख रहा है, कोई सिंगल बॉक्स नहीं है। तो यहाँ पे हम पहली लेयर को ऑफ करके देख रहे हैं कि कितना अच्छा दिखता है ये। तो अभी इसके ऊपर वैसे ही कलर फिल कर लेंगे जैसे ऊपर वाले के किया था, और ये हम बकेट की सहायता से करते हैं जो आपको ऊपर दिख रही है ये। तो अभी टू पॉइंट को दोबारा से हम लगा लेते हैं और सेंटर वाला जो बॉक्स है उसको भी बना के देखते हैं। तो उसको बनाने के लिए हमें सिर्फ इसके ऊपर ही ट्रेस कर लेना है। तो ये देखिए, आपको बस ये ध्यान रखना है कि हमारी जो लाइंस हैं वो कहीं से ब्रेक ना हुई हो, क्योंकि अगर वो ब्रेक हो गई तो आपका जो कलर है वो फिल नहीं होगा अच्छे से, और या फिर वो कलर बाहर निकल सकता है।
तो ऐसे करके आप देख सकते हो कि हमारा सेंटर का जो बॉक्स है वो भी कितना इजीली बन चुका है। तो इसको मैं सही कर देता हूँ ऐसे। तो आप देखिए कितनी जल्दी हमने तीन बॉक्स बना लिए, वो भी अलग एंगल से। और इसको हम ट्रांसपेरेंट बना के देखते हैं। तो ये देखिए हमारे तीनों बॉक्स बन के रेडी हो चुके हैं और कितना जल्दी हमने बना लिया। अगर हम बिना टू पॉइंट पर्सपेक्टिव के इनको बनाने में लग जाते तो हमें कितना टाइम लगता और जो बॉक्स है वो परफेक्ट भी नहीं बनने थे। टू पॉइंट की हेल्प से हमें कितना इजी हो गया चीज़ों को बनाना। तो अभी सेंटर में भी हम कलर कर लेते हैं, इसको एक ही कलर कर लेते हैं ताकि ये थोड़ा जैसे इनविजिबल लुक होती है तो वैसे दिखे ये। तो इसको थोड़ा डार्क कर देते हैं। तो देखिए ऐसे आप कोई भी कलर चाहो आप कर सकते हो इसमें, या जैसे भी आप बॉक्स आप बनाना चाहो बड़े साइज़ के छोटे साइज़ के, तो आप इसको कॉपी भी कर सकते हो, साइड पे रख सकते हो, या कोई बिल्डिंग आप बनाना चाहो तो बिल्डिंग बना सकते हो इससे। और इसके बाद अपनी फ़ाइल को सेव करने के लिए आप फ़ाइल में जाके यहाँ जो टॉप लेफ़्ट में है यहाँ से सेव एज़ पे जा सकते हो और यहाँ पे अपना नाम भर के आप उसको सीधा सेव पे क्लिक करके उसको सेव कर सकते हो। तो thanks for watching, अगली वीडियो में मिलते हैं जल्दी।